हेलो फ्रेंट से वीडियो में बात करने वाला है कि इंस्टाग्राम से जो आपकी वीडियो से डिलीड हो जाती है फोटोस होगी या रिल से अपकी डिलीड हो जाती है तो उसको आपर रिकवर कैसे कर सकते हो वापस कैसे ला सकते हो वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाल यहां पर क्लिक करने के बाद next page open हो जाएगा और यहां पर मुझे instagram पर follow भी कर सकते हो technical गीता नाम से अगर कोई problem है issue है मेरी वीडियो से related जितनी वीडियो मेरी चैनल पर है तो आप यहां पर question कर सकते हैं तो उसके बाद मैं आपको यहां पर photos दिखा देती हूं इसमें से मैं क देखा कि यह वाली post है मैंने delete कर दिया चाहब वीडियो की ना वीडियो को भी आप recover कर सकते हो तो मैंने आपको यहां पर delete करके दिखा तो उसके बाद आपको 3 line मिल जाती हूं पर यहां पर आपको click करना है उसके बाद आपको setting को select करना है सबसे first वाला option जैसी आप यहां प select करते हो और यहां पर आपको एक account का option देखने को मिल जाता है और यहां पर आपको account को select करना है जैसी आप account को select करते हो थोड़ा सा scroll down आते हो तो यहां पर आपको option देखने को मिल जाता है recent deleted ठीक है यहां से आपको select करना है जैसी आप select करते हो तो आपकी photo यहां पर show करती है तो यह आपकी फोटो वीडियो हो तो आपकी यहां पर शो कर जाती है तो यहां से मैं फोटो को लॉपन करती हूं बाद यहां आपको वहीं टॉबने के बैद उसके बाद रिषटोर जाएं अरह आप ड्रीड करऩ चाहते है क्लिया तो यहां से डिलीड भी हो जागे पर्मानेंटली तो यहां से आपको रिस्टोर पे क्लिक करते हैं तो यह रिस्टोर हो चुकी है और बहुत जादा important चीज बाद में आप questions करते हो यह जो photo वीडियो आप recover कर सकते हो तो सिर्फ आप तीस दिन के अंदर-अंदर कर सकते हो उसके बाद recover करना थोड़ा difficult हो सकता है अगर आपने वीडियो कुछ टाइम पहले ही delete की एक मन्त से पहले पहले ही तो आप उसको recover कर सकते हो तो जैसे मैंने यहां पे back कर लिया यहां पे मैं आपको दिखा देते हूँ आपको एक बार refresh भी कर लेना है जैसे अब refresh करोगे तो यह वारी फोटो मैंने delete कर दी थी और यह recover हो चुकी है तो इस तरह आप Instagram से कोई भी delete photo वीडियो वापिस ला सकते हो तो आई हो वीडियो आपको अच्छी लगे होगे तो प्लीज जाने से पहले वीडियो को like, share, comment और channel को subscribe करना मतभूना Thank you